बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my new video. आज की वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी मसाला स्वीट कॉर्न्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पतीले में हमने पानी ऐड किया है, उसको गर्म करेंगे। गर्म जब वो हो जाएगा उसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट मैंने टू टेबल स्पून भर के ऐड किए हैं। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपने कॉर्न्स। तो यहाँ मैं बहुत चटपटी सी, बहुत स्पाइसी सी, मज़ेदार सी रेसिपी बना रही हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करना ना भूलिएगा और प्यारा सा कमेंट देना ना भूलिएगा। तो हमने अपने पानी के अंदर अपने कॉर्न्स ऐड कर दिए हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे पका लेंगे। अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा, जब आपको लगे आपके कॉर्न्स गल चुके हैं फिर हमें इसे निकालना होगा। मैक्सिमम हमें इसे आधे घंटे तक इसे कुक करना है। देखिए माशाल्लाह मेरे ये कॉर्न्स रेडी हो गए हैं। बीच में आप इस पर चम्मच चलाते रहिएगा। ये बहुत चटपटे से, चटखारे से, चटखारेदार से बनते हैं और आप इजीली घर में बना सकते हैं। तो देखें अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमने एक पैन में थोड़ा सा बटर लिया है, कम अज़ कम टू टेबल स्पून हम बटर ले रहे हैं। इसमें हम ऐड करेंगे अपने कॉर्न्स। अब हमने इस बटर के अंदर इसे अच्छे से पकाना है, अच्छे से इसे फ्राई करना है। और जब ये अच्छे से बटरी बटरी सी हो जाएंगे तो हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाएंगे, वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पर बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी और आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद करेंगे। बहुत सिंपल रेसिपी है, बच्चों को बहुत पसंद है, बड़े भी बहुत पसंद करते हैं। और ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये वीडियो। और ये कॉर्न्स की रेसिपी बहुत ज़्यादा healthy है, आप ये स्नैक के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको इसे इतना स्पाइसी नहीं करना तो आप इसके अंदर ज़्यादा स्पाइस ना ऐड करें। आप इसको बटर के अंदर जिस तरीके से मैं सॉस पैन में इसको कर रही हूँ इस तरीके से आप करके आप इसमें लाइट सा ब्लैक पेपर, सॉल्ट ऐड करके भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप स्पाइसी अपने हिसाब से रखें। मैंने बहुत स्पाइसी बनाया था तो मैंने हाफ़ टेबल स्पून सारे स्पाइसीज ऐड किए हैं, बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। और बहुत मज़े के बनते हैं, बहुत मज़े के, बहुत यमी, और घर में बहुत इजीली हम इसे बना सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखें मैं सॉस पैन में अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ। प्रॉपर तरीके से हमें इसे मिक्स करना है, कम से कम आपको 15 मिनट्स तक ये करना है। और अब यहाँ ये डन हो चुके हैं। अब मैंने ये सारे कॉर्न्स को एक बोल में निकाल लिया। तो हम अपने सारे स्पाइसेस वन बाय वन इसमें ऐड करेंगे। मैं इसमें पेपरिका पाउडर ऐड कर रही हूँ, चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ और ऑरिगेनो यूज़ करा है मैंने इसमें, और गरम मसाला थोड़ा सा यूज़ किया है। बाकी आप अपने हिसाब से जो आपको पसंद है वो यूज़ करें। चाट मसाला भी मैं इसमें ऐड करूँगी और चिकन पाउडर। चिकन पाउडर मैंने बहुत कम सा ऐड किया था, उससे बहुत एक अच्छा टेस्ट इसका डेवलप हो जाता है। अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। और लास्ट में हम इसे चटपटा बनाने के लिए, मज़ीद चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करने वाले हैं लेमन, जो कि वन टेबल स्पून भर के आप इसमें ऐड करना। बहुत जूसी हो जाएंगे और बहुत स्पाइसी से लगेंगे और चटखारेदार लगेंगे। तो बहुत मज़ा आया था और इस टाइम पे इतनी कोई प्यारी खुशबू आ रही थी। और लास्ट में हमने बॉईल करते हुए भी हम सॉल्ट हमने इसमें ऐड किया था, तो हमें ज़्यादा सॉल्ट नहीं ऐड करना। लास्ट में हमने बहुत एक पिंच ऑफ सॉल्ट इसमें ऐड करना है, ठीक है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना लेमन। ज़्यादा लेमन पसंद करते हैं तो अपने हिसाब से ऐड करें, वैसे वन टेबल स्पून आप भर के ऐड करें वो काफ़ी होगा। तो guys thank you so much मेरी वीडियो को पसंद करने के लिए, लास्ट तक देखने के लिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और प्लीज़ कमेंट ज़रूर छोड़ दिया करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो में आप क्या चाहते हैं कि मैं क्या बनाऊँ, क्या बना के दिखाऊँ, किस चीज़ की रेसिपी दूँ। तो अब मैं आपको दिखाऊंगी फ़ाइनल लुक। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।